नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel winner by GK में स्वागत है। दोस्तों, मैं इस वीडियो में लेकर आया हूँ सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो RRB NTPC CBT 2 और group d 2022 के लिए महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो को देखना ना भूलें, नहीं तो आप पछताओगे। कम से कम दो परसेंट इस वीडियो से सौ परसेंट मिलने वाले हैं। दोस्तों, हमारा यूट्यूब चैनल है विनर बाई gk, जिसको आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो अपन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मोटिवेशनल कोट, मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, हर पहलू ज़िंदगी का इम्तिहान होता है। डरने वालों को मिलता है नहीं कुछ ज़िंदगी में, लड़ने वाले की लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। कि मुश्किल से भाग जाना तो आसान होता है, लेकिन हर पहलू ज़िंदगी का इम्तिहान होता है। जो ज़िंदगी का हर पहलू है वो ज़िंदगी का इम्तिहान लेता है, और जो डरने वालों को मिलता नहीं कुछ ज़िंदगी में, लड़ने वालों के कदमों में सारा जहान होता है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो का पहला क्वेश्चन कि सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है? सेब में मेलिक अम्ल पाया जाता है। इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? इमली में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। दूध दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? दूध दही में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? सिरके में एसिटिक अम्ल पाया जाता है। लाल चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया होता है? ये होता है फार्मिक अम्ल। नींबू व खट्टे पदार्थों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ये पाया जाता है साइट्रिक अम्ल। टमाटर के बीज में कौन सा अम्ल पाया जाता है? टमाटर के बीज में पाया जाता है ऑक्जेलिक अम्ल। ऑक्जेलिक ऑक्जेलिक अम्ल का यूज जो कपड़े पर जंग के धब्बे लग जाते हैं उसको हटाने में भी इसका यूज किया जाता है। किडनी की पथरी में क्या होता है? किडनी की पथरी में होता है कैल्शियम ऑक्जेलेट। ठीक है, अगला क्वेश्चन, प्रोटीन पाचन में कौन सा अम्ल सहयोगी है? प्रोटीन पाचन में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल सहायक है, एच सी एल, जिसे एच सी एल बोला जाता है। साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? साइलेंट वैली स्थित है केरल राज्य में। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? गुरुग्राम हरियाणा में। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम में स्थित है। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? श्रीहरिकोटा में, आंध्र प्रदेश में। भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र नई दिल्ली में स्थित है। भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब हुई थी?
ये हुई थी उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कटक, ओडिशा में। इसको याद रखने की ट्रिक है, चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कटक में। मतलब चावल जब चबाते हैं तो कैसे बोलते हैं? कट कट बोलते हैं, है ना। चावल जब सूखे चावल चबाते हैं तो कट कट की आवाज़ आती है, तो इसलिए इसका अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? कटक में। कट से हुआ कटक। कटक कहाँ स्थित है? उड़ीसा में। हॉकी वर्ल्ड कप 2023 का आयोजन किस देश में होगा? यह होगा भारत में। हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? ये मेजर ध्यानचंद को कहा जाता है। क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध है ग्रीन हाउस गैस से। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? यह है ओजोन परत के संरक्षण से। ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? जो ओजोन दिवस है वह मनाया जाता है सोलह सितंबर को। कब मनाया जाता है? सोलह सितंबर को। अगला सवाल देख लेते हैं, रामसर कन्वेंशन का संबंध किससे है? यह है आर्द्र भूमि के संरक्षण से। जो रामसर कन्वेंशन है ये कहाँ का है, कहाँ हुआ था? ये ईरान में हुआ था। और आर्द्र भूमि दिवस, आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है दो फरवरी को, दो फरवरी को, ठीक है। अगला सवाल देख लेते हैं, स्टॉकहोम सम्मेलन कब हुआ था? स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था उन्नीस सौ बारह में। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? विश्व बैंक का मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी में। एशियाई विकास बैंक एडीबी, एडीबी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये मनीला। मनीला कहाँ स्थित है? फिलीपींस में स्थित है मनीला। कहाँ स्थित है ये? ये स्थित है फिलीपींस में। अगला सवाल देख लेते हैं, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यह है नैरोबी, जो केन्या में स्थित है। विश्व व्यापार संगठन, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जेनेवा में। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? पेरिस में। पेरिस लंदन, पेरिस में स्थित है, सॉरी पेरिस में स्थित है यूनेस्को का मुख्यालय। जो पेरिस है वो कहाँ की राजधानी है? फ्रांस की राजधानी है पेरिस। एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय लंदन में स्थित है। पेट्रोलियम उत्पादक देशों के संगठन ओपेक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? वियना में। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? पेरिस में। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जेनेवा में। फाल्कन नाइन रॉकेट किस स्पेस एजेंसी ने लॉन्च किया था?
ये किसने किया था? फाल्कन नाइन रॉकेट किस स्पेस एजेंसी ने लॉन्च किया था? ये किया था स्पेस एक्स ने, जो किसकी कंपनी है? जो एलन मस्क की कंपनी है। किसकी है? एलन मस्क की। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये एग्जाम की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये भी याद रखना कि ये एलन मस्क की कंपनी है। अगला सवाल देख लेते हैं, होप मिशन किस देश द्वारा लॉन्च किया गया? जो होप मिशन है ये संयुक्त अरब अमीरात यूएई द्वारा लॉन्च किया गया। 2017 में भारत ने 104 सैटेलाइट किस व्हीकल द्वारा लॉन्च की थी? ये की थी P S L V C thirty seven. ठीक है, भारत ने 2017 में 104 satellite P S L V C thirty seven vehicle द्वारा लॉन्च की थी। अगला सवाल देख लेते हैं, शिपकिला दर्रा, जो शिपकिला दर्रा कहाँ पर स्थित है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। जो सतलज नदी है, जो सतलज नदी है वो भारत में प्रवेश इसी दर्रे से करती है। सतलज नदी भारत में शिपकिला दर्रा से प्रवेश करती है। ठीक है, अगला सवाल देख लेते हैं, किस दर्रे से सतलुज नदी भारत में प्रवेश करती है? मैंने अभी हाल ही में बताया कि शिपकिला दर्रा से भारत में सतलुज नदी प्रवेश करती है। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? नाथुला दर्रा सिक्किम में स्थित है। अगला सवाल देख लेते हैं, बोमडीला दर्रा, जो बोमडीला दर्रा है किस राज्य में स्थित है? ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। तुजू दर्रा, तुजू दर्रा किस राज्य में स्थित है? तुजू दर्रा मणिपुर राज्य में स्थित है। अगला सवाल देख लेते हैं, टाइगर स्टेट किस राज्य को कहा जाता है? टाइगर स्टेट मध्य प्रदेश को कहा जाता है, जहाँ सर्वाधिक बाघों की संख्या पाई जाती है। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? जो सिमलीपाल टाइगर रिजर्व है वह उड़ीसा में है। जो मध्य प्रदेश के टाइगर रिजर्व है वह है कान्हा, पन्ना, पेंच, ये सभी मध्य प्रदेश के टाइगर रिजर्व है। ठीक है, अगला सवाल देख लेते हैं, नागरहोल टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? जो नागरहोल टाइगर रिजर्व है वह कर्नाटक राज्य में स्थित है। पलामू टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? पलामू, पलामू झारखंड राज्य में स्थित है। तडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? यह है महाराष्ट्र राज्य में। खजुराहो के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? खजुराहो मंदिर का निर्माण चंदेल शासकों ने करवाया था, जो छतरपुर मध्य प्रदेश में स्थित है।
खजुराहो के मंदिर किस शैली में निर्मित है? यह है पंचायतन शैली में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से। क्वेश्चन पूछा जाता है कि इन निम्न में से पंचायतन शैली में निर्मित मंदिर कौन सा है? खजुराहो मंदिर है, जो मध्य प्रदेश के छतरपुर में स्थित है। ठीक है, अगला सवाल देख लेते हैं। हुमायूं का मकबरा किस शैली में निर्मित है? हुमायूं का मकबरा है वो चार बाग शैली में स्थित है। पूर्व का ताजमहल किसे कहा जाता है? पूर्व का ताजमहल हुमायूं के मकबरे को कहा जाता है। पूर्व का ताजमहल किसे कहा जाता है? ये हुमायूं के मकबरे को कहा जाता है। अगला सवाल देख लेते हैं, भरतेश्वर मंदिर किस शैली में निर्मित है? जो भरतेश्वर मंदिर है वो किस शैली में निर्मित है? ये द्रविड़ शैली में निर्मित है। जो कहाँ स्थित है भरतेश्वर मंदिर? तंजावुर में स्थित है। कहाँ पर? तंजावुर में। तम, तंजावुर कहाँ स्थित है? ये तमिलनाडु में स्थित है। अगला सवाल देख लेते हैं, बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया किसने था? ये राजराज राजा राज ने करवाया। ठीक है, किसने करवाया? राजा राज ने करवाया था बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण, जो तंजावुर के तमिलनाडु में स्थित है। अगला सवाल देख लेते हैं, बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? ये करवाया था चोल शासकों ने। बृहदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? ये तंजौर में, मैंने अभी हाल ही में बताया। दोस्तों, मैं एसएससी और रेलवे एग्जाम के लिए एक हज़ार महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला स्टार्ट करने वाला हूँ। तो मैं एक दो दिन में ये एक हज़ार महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला लेकर आऊँगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इन एसएससी और रेलवे एग्जाम्स से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला मिल सके और आपको कुछ एग्जाम में हेल्प मिल सके। तो गांधी सागर बांध किस नदी पर स्थित है? यह है चंबल नदी पर। कहाँ स्थित है? चंबल नदी पर स्थित है। भारत के वर्तमान कृषि मंत्री कौन है? भारत के वर्तमान में कृषि मंत्री है नरेंद्र सिंह तोमर। अगला सवाल, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो यह है अपने केरल राज्य में। काजू उगाने के लिए कौन सी मिट्टी सबसे उपयुक्त है? यह है रेतीली दोमट मिट्टी काजू उगाने के लिए सबसे उपयुक्त है। भारत के लिए सबसे ज़्यादा टेस्ट मैच किसने खेले? तो ये खेले क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर को। किस नाम से जाना? क्रिकेट के भगवान के नाम से जाना जाता है। भारत का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थित है? भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थित है? यह है मध्य प्रदेश में। एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ब्लू विट्रियोल का रासायनिक सूत्र क्या है? यह है सी यू एस ओ फोर, जिसे कॉपर सल्फेट कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? चंपारण सत्याग्रह हुआ था 1917 में। विश्व क्षय रोग दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? क्षय रोग को टीबी रोग भी कहा जाता है, जो 24 मार्च को मनाया जाता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? यह है एस्कॉर्बिक एसिड। तो दोस्तों ये थे अपने टॉप मोस्ट सिक्सटी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। अगर वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और हमारे YouTube channel winner by GK को आप सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको आने वाले वीडियो की जानकारी मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।